नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे और एक नई वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको कुछ पांच चीज़ें बताने वाला हूँ जो कि आपको ध्यान में रखने हैं अपने घर का काम करते समय। क्योंकि क्या है दोस्तों, कुछ ही दिनों बाद बारिश का जो मौसम है वो शुरू होने वाला है और बारिश के मौसम में काम करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, बहुत ही बड़ी तकलीफ बन जाती है जब भी हम बारिश के मौसम में काम करते हैं। वहाँ पे हमारा नुकसान होने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं दोस्तों। तो मैं आपको कुछ पांच चीज़ें बताऊंगा जो आपको ध्यान में रखनी है। इससे क्या है कि आपका जो नुकसान होने वाला है उससे आप आसानी से बच सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहला जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो है हमारा फुटिंग का काम। जब भी हम फुटिंग कास्टिंग करने के लिए, फुटिंग का काम करने के लिए एक्सकेवेशन करते हैं, खोदाई करते हैं, तो खोदाई करने के बाद क्या होता है, बारिश आ जाता है। तो बारिश की वजह से पूरे जो हमारे गिड्डे हैं वो फुल हो जाते हैं पानी से। तो ऐसी कंडीशन में हम क्या करेंगे, तो वहाँ पे हमें वो पानी निकलना पड़ेगा, उसके बाद कास्टिंग करना पड़ेगा। सभी जो काम करने में वहाँ पे हमें तकलीफ हो जाती है और लेबर लोगों को वहाँ पे काम करने में भी आसानी नहीं होती है। इसलिए हमें याद रखना है, हमें बारिश का जो अंदाज़ा है वो लेना है और उसी हिसाब से हमें वहाँ पे एक्सकेवेशन करना है। एक्सकेवेशन हम पहले कर देंगे और बारिश बाद में आ गया तो वहाँ पे पूरा जो साइड का जो मिट्टी है उस गिड्डे में जाता है और वो गिड्डे का मिट्टी आपको बाद में निकालना पड़ेगा। तो वहाँ पे आपको तीन चार हज़ार का जो नुकसान है वहाँ पे आसानी से हो जाता है दोस्तों। इसलिए याद रखिएगा, बारिश का मौसम में आपको गिड्डे जब हम बनवाएंगे उस वक्त हमें बारिश का जो अंदाज़ है वो लेना है और उसके बाद ही हमें वहाँ पे काम करना है। और यदि हमने गिड्डे बनवाए तो एक दो दिन में आपको वहाँ पे पूरा जो कॉलम कास्टिंग करना है, फुटिंग कास्टिंग करना है, पूरा जो कास्टिंग हो जाएगा कॉलम और फुटिंग, तो बाद में आपको वहाँ पे बारिश की वजह से कोई भी नुकसान नहीं होगा दोस्तों। ओके, उस, उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों वो है हमारा सीमेंट। हम साइड पे जब भी सीमेंट लाएंगे तो सीमेंट स्टोर करने के लिए वहाँ पे आपको जगह अरेंज करनी है, क्योंकि क्या है, सीमेंट हम लाएंगे और बारिश आ गया तो पूरा जो सीमेंट है वो वेस्टेज हो जाएगा दोस्तों, पूरा सीमेंट जम जाएगा, तो वहाँ पे आपका नुकसान हो सकता है। इसलिए हमें वहाँ पे रूम का अरेंज करना है, शेड बनवाना है सीमेंट स्टोर करने के लिए। ओके दोस्तों, ये चीज़ याद रखिएगा। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वो है हमारा स्टील। जब भी हम मटेरियल लाएंगे साइड पे स्टील लाएंगे तो वहाँ पे हमें एक चीज़ याद रखनी है, जितना हमें स्टील लगने वाला है उसी हिसाब से हमें वहाँ पे लाना है। हम ज़्यादा मात्रा में स्टील लाएंगे तो बाद में क्या होता है दोस्तों, जो भी हमारा स्टील है उसमें बारिश की वजह से जंग लग जाता है। तो इसलिए हमें याद रखना है, जब भी हम स्टील लाएंगे वो कम मात्रा में और जितना लगने वाला है उसी हिसाब से हमें स्टील लाना है दोस्तों। ओके, उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों वो है प्लास्टर का। आप अंदर का जो प्लास्टर है वो आसानी से कर देंगे, क्योंकि आपका स्लैब कास्टिंग ऊपर का हो गया होगा तो आपको अंदर का प्लास्टर करने में कोई भी तकलीफ नहीं आएगी। लेकिन जब आप बाहर का प्लास्टर करोगे तो वहाँ पे आपको तकलीफ आ सकती है। बाहर का प्लास्टर करते समय बारिश आ गई तो वहाँ पे पूरा जो आपका प्लास्टर है वो बह जाएगा पानी में।
तो वहाँ पे आपको ध्यान में रखना है, प्लास्टर करने से पहले वहाँ पे आपको सबसे पहले सुबह अंदाज़ा लेना है कि आज बारिश आने वाला है या नहीं आने वाला है। और यदि बारिश आ भी गया, गलती से यदि बारिश आ भी गया, तो वहाँ पे हमें अपने पास प्लास्टिक का जो पेपर है वो अरेंज करके रखना है। प्लास्टिक का पेपर आप रखेंगे तो प्लास्टर को क्या है आप वहाँ पे कवर कर सकते हैं दोस्तों। इसलिए आपको वहाँ पे प्लास्टिक का पेपर अपने पास साथ में रखना है जब भी आप प्लास्टर का बाहर का काम करते हो। तो ये चीज़ आपको वहाँ पे दोस्तों ध्यान में रखनी है। उसके बाद हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों वो है अपने स्लैब का कास्टिंग। जब भी हम स्लैब कास्टिंग करेंगे, स्लैब की ढलाई करेंगे, उस वक्त क्या है कि दोस्तों बारिश नहीं आना चाहिए, क्योंकि स्लैब का जो काम है वो सभी एक साथ में होता है। आपका हज़ार स्क्वायर फीट का स्लैब होगा तो वो पूरा एक साथ में कास्टिंग होगा। पाँच सौ आज और पाँच सौ कल ऐसा नहीं होने वाला है दोस्तों। हज़ार स्क्वायर फीट आपका पूरा काम एक साथ में वहाँ पे कास्टिंग होगा। और उस वक्त वहाँ पे बारिश आ गया तो आपका जो नुकसान है वहाँ पे हो जाता है। इतना सारा आप मटेरियल वहाँ पे लगवाते हो, उसके बाद बहुत सारा लेबर वहाँ पे आ जाता है, तो आपके काम में पूरा वहाँ पे परेशानी हो जाती है। इसलिए दोस्तों हमें याद रखना है, स्लैब कास्टिंग करते समय उसके पहले दिन ही हमें पूरा जो प्लानिंग है वो करना है। कल का बारिश का जो अंदाज़ा है वो लेना है, उसके बाद ही हमें वहाँ पे स्लैब कास्टिंग करना है दोस्तों। तो दोस्तों ये सभी जो चीज़ें हैं वो ध्यान में रखनी होती है जब भी आप अपने घर का काम करते हो। ओके दोस्तों, तो दोस्तों आपको समझ में आया होगा कि हमें कौन सी कौन सी जो चीज़ें हैं वो ध्यान में रखनी है। इन पांच चीज़ों को आप ध्यान में रखेंगे तो आपका किसी भी प्रकार का जो नुकसान है वो नहीं होने वाला है दोस्तों। तो दोस्तों हम इसी तरह के कंस्ट्रक्शन रिलेटेड वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं। इसी तरह के वीडियोज़ देखने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और इसी के साथ ही बेल आइकॉन भी ज़रूर दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद दोस्तों।